Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज हम जो DRDO CEPTAM 10 exam, क्या देख लीजिए, DRDO CEPTAM 10 exam की तरफ से स्टेनोग्राफर, क्लर्क, ड्राइवर और फायरमैन, ये चारों का एग्जाम में जो पूछा जाएगा क्वेश्चन, उस पर हम उसी के बेसिस पे जो टेस्ट का जो श्रृंखला है जीके जीएस का, उस तरह हम ला रहे हैं। और इस चैनल पे क्या है कि मतलब रीजनिंग का भी जो है टेस्ट सीरीज वो आता है, तो आप वहाँ से रीजनिंग तैयारी कर लीजिए, उसके बाद जीके जीएस तैयारी कर लीजिए। उसके बाद कोई भी डाउट आपको लगे तो आप क्या करना है, आपको आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। तो आज हम जो टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज नंबर फोर को डिस्कस करेंगे। क्या करेंगे? टेस्ट सीरीज नंबर फोर को डिस्कस करेंगे। और ये जो है एग्जाम पैटर्न पर आधारित होगा। मतलब आपको क्या है कि एग्जाम पैटर्न पर आधारित मतलब क्या, देख लीजिए, जो DRDO CEPTAM 10 में आपको क्वेश्चन 75 क्वेश्चन पूछा जाएगा। कब, कितना क्वेश्चन? 75 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो 75 में आपको क्या क्या पूछा जाएगा? जीके पूछा जाएगा, इंग्लिश पूछा जाएगा, मैथ पूछा जाएगा और रीजनिंग पूछा जाएगा। तो जो जीके का क्वेश्चन होगा उसमें 20 क्वेश्चन आएगा, 20 क्वेश्चन जीके का आएगा। तो वो मतलब जिस बेसिस पे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसा लेवल पूछा जाता है, उसी लेवल पर हम आज क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो टेस्ट सीरीज फोर है, 20 क्वेश्चन आता है, तो क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। और इसी तरह टेस्ट श्रृंखला है जो इस तरह आते रहेगा। और क्या है कि इसे मतलब इस चैनल पे जो मध्यकालीन भारत का जो इतिहास है वो स्टार्ट कर दिया गया है। तो मध्यकालीन भारत के जब इतिहास खत्म हो जाएगा मुगल वंश तक, उसके बाद फिर हम आधुनिक भारत स्टार्ट करेंगे और आधुनिक भारत के बाद फिर प्राचीन भारत का इतिहास स्टार्ट करेंगे। ओके, तो उसके बाद इतिहास के बाद फिर सिविक्स पे आएंगे, पॉलिटी पे आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है कि जो वो वीडियो देखिए, जो मध्यकालीन भारत का कल जो वीडियो डाला गया है उसमें जो भारत पर अरबों का आक्रमण, महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी का भारत में आगमन, फिर उसके बाद <coughs> गुलाम वंश का कैसे स्थापना होता है वो भी दिया, वो भी मैं पढ़ाया हूँ कल का लेक्चर में। तो आप देखिए वो गुलाम वंश कैसे वीडियो लगेगा आपको। तो क्या है कि उसको थोड़ा कमेंट कीजिए, फिर उसके बाद खिलजी वंश लाएंगे, अगला वीडियो जो आएगा खिलजी वंश आएगा। तो यदि वीडियो अच्छा लगे तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कर, शेयर कर लीजिएगा। तो क्या है कि अब क्वेश्चन आज स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन नंबर मतलब इसमें क्वेश्चन नंबर इक्कीस से क्वेश्चन नंबर चालीस तक रहेगा, मतलब बीस क्वेश्चन रहेगा। ओके, बीस क्वेश्चन रहेगा। इस तरह जो है श्रृंखला आते रहेगा। ये टेस्ट सीरीज कौन है? टेस्ट सीरीज फोर है, उसके बाद फाइव आएगा, इसी तरह बढ़ते रहेगा। तो आज हम सामान्य ज्ञान में स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन बोल रहा है, जो निम्नलिखित में से कौन सा कर भारतीय राज्यों का राजस्व का स्रोत नहीं है। देखिए कोई भी एग्जाम देने जाइए तो आपको क्या है कि इसे मतलब थोड़ा सा आपको देख लेना है, इसे मतलब क्या पूछा है, क्या पूछा है क्वेश्चन में, तो क्या है इसमें पूछा है नहीं है, क्या पूछा है नहीं है पूछा है, तो आपको क्वेश्चन सही से पढ़ना है। और याद रखिए क्वेश्चन सही से पढ़ना है, क्वेश्चन को जो सॉल्व करना है वो सही करना है, क्वेश्चन आपको गलत नहीं करना है, वहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। यदि क्वेश्चन गलत किए तो कितना रैंक पीछे हो जाइएगा। तो इसमें जो क्वेश्चन का आंसर है उसका क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर डी हो जाएगा, निगम कर। देखिए भारतीय राज्यों का राजस्व जो स्रोत है कौन कौन है, भू राजस्व है, मनोरंजन कर है, मनोरंजन कर है और वाटर जो मोटर वाहन कर है वो है। लेकिन निगम कर जो होता है वो केंद्र सरकार का कर होता है। जो केंद्र सरकार का जो आय का प्रमुख कर होता है वो क्या होता है, निगम कर होता है। और वो क्या है, प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। निगम कर क्या है, देखिए प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। क्या, प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। तो इतना समझ गया आप। जो भू राजस्व होता है, मोटर वाहन कर होता है और मनोरंजन कर होता है, जो कि राज्य सरकार का स्रोत होता है। लेकिन ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा निगम कर, जो कि क्या क्वेश्चन पूछा था, भारतीय राज्यों का राजस्व पर स्रोत नहीं है, तो निगम कर नहीं है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, इसके बारे में कुछ जान, देखिए आपको बताएँ, भारतीय जो निगम कर है भारतीय राज्यों का राजस्व स्रोत नहीं है। निगम कर क्या भारत सरकार मतलब केंद्र सरकार का मुख्य स्रोत है। क्या देख लीजिए, याद कीजिए, केंद्र सरकार का मुख्य स्रोत है। निगम कर जो होता है लाभांश पर लिया जाता है, मतलब कितना आपको लाभ होता है उस पे जो निगम कर है वो लिया जाता है। ओके, उसके बाद आपको बता दिए वो क्या है, निगम कर प्रत्यक्ष कर है। आपसे पूछ देगा कौन सा इसमें प्रत्यक्ष कर नहीं है, कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है, तो वो आप देख लीजिएगा। राज्य सरकार के आय का स्रोत क्या क्या होता है, देखिए भू राजस्व और मालगुजारी। ओके, ये क्या है, किसका है, राज्य सरकार का है। उसके बाद राज्य, राज्य में कितना उत्पादन हुआ है तो उस पर कर राज्य सरकार का है। उसके बाद कृषि आयकर, कृषि से कितना लाभ हुआ है उस पर जो कर लगाएगा राज्य सरकार का है। उसके बाद वाहन कर हो गया, मनोरंजन कर मतलब जो मूवी थिएटर होता है राज्य सरकार का कर होता है। ओके, और उसके बाद बिक्री कर मतलब ये उस राज्य में कितना बिक्री हुआ है तो इसका जो कर निर्धारण करता है कि कहाँ पे होता है, मतलब इससे जो कर लेता है राज्य सरकार लेता है, केंद्र सरकार कर नहीं लेता है। निगम कर जो होता है केंद्र सरकार से होता है संबंधित। तो इतना क्वेश्चन हो गया, तो डाउट क्लियर हो गया आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे आते हैं। Question number twenty two question बोल रहा है, क्या बोल रहा है, मांग अनुदान कब बन जाती है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, देख लीजिए, मांग जो है अनुदान कब बन जाती है, तो मांग अनुदान कब बनेगी, जब मांग स्वीकार हो जाती है। तो जब मांग स्वीकार हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, वो अनुदान बन जाती है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, ऑप्शन सॉरी ऑप्शन नंबर इसका देखिए सी हो जाएगा।
ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या मांग अनुदान कब बन जाती है? तो मांग स्वीकार हो जाने के बाद। तो चलिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर बाईस है, देख लीजिए। मांग स्वीकार हो जाने के बाद अनुदान बन जाती है। भारतीय संविधान के जो आर्टिकल है, आर्टिकल देखिए आर्टिकल 275 में, ओके, केंद्र द्वारा राज्यों पर सहायक अनुदान का उल्लेख है। केंद्र द्वारा बनाया गया है राज्यों पर सहायक अनु, जो सहायक अनुदान होता है। तो आप याद कर लीजिएगा क्वेश्चन। देखिए आर्टिकल जिससे क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, आर्टिकल हो गया, फिर कितना भाग में कौन सा है, कौन सी भाग में अनुसूची है, पंचायती राज व्यवस्था कौन सा भाग में है, तो ये सब क्या है कि जो क्वेश्चन आपको आते रहेंगे। तो वो जब पॉलिटी स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम देखेंगे, तो वो सब मतलब आप रिवीजन कर लीजिएगा। तो जो है भारतीय संविधान का आर्टिकल जो है 275 में केंद्र द्वारा राज्यों को सहायक अनुदान का उल्लेख किया गया है। ओके, उसके बाद देखिए केंद्र सरकार द्वारा राज्यों का अनुदान दिया जाता है। उसके बाद देखिए जो वार्षिक जो जैसे बजट होता है, बजट बोलते हैं, तो वो आर्टिकल 112 मतलब 112 में आता है। याद कर लीजिएगा जो वार्षिक वित्तीय विवरण बजट जो है आर्टिकल 112 में है। तो याद कर लीजिएगा क्वेश्चन एसएससी हो डीआरडीओ में क्या है, देखिए डीआरडीओ में आपसे हिस्ट्री का क्वेश्चन और पॉलिटी का क्वेश्चन अच्छा अच्छा क्वेश्चन आता है, और जो आर्टिकल आता है तो आप याद कर लीजिएगा डीआरडीओ के एग्जाम में। तो आर्टिकल हो गया। उसके बाद देखिए आर्थिक समीक्षा के बाद बजट संसद में पेश किया जाता है। आर्थिक समीक्षा जब हो जाता है उसके बाद बजट को संसद में पेश किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? तो जो मतलब निर्मला सीतारमन जो अभी कौन सा डिपार्टमेंट है उनके पास में, तो वित्त मंत्री है, तो वो उनके द्वारा पेश किया जाता है। उसके बाद देखिए लेखानुदान प्रायः चार माह के लिए क्या मंजूर किया जाता है। कितने, कितना माह के लिए? चार माह के लिए। तो ठीक है, ऑप्शन इसका बाईस का ऑप्शन सी हो जाएगा, तो ये हो गया। उसके बाद देखिए बाईस का ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर अगला है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। देखिए न्यायपालिका को संविधान का संरक्षण कौन बनाता है? तो इस, इसका ऑप्शन हो जाएगा न्यायिक समीक्षा। क्या? न्यायिक समीक्षा। न्यायिक समीक्षा आर्टिकल कितने में है? तो आर्टिकल 137 में है। आर्टिकल देखिए 137 में है, आर्टिकल 137 में है। आप क्या है कि पेन डाउन अच्छा अच्छा जो पॉइंट है उसको पेन डाउन कीजिएगा, और यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो वो क्या टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और कहाँ से आर्थिक जो न्यायिक समीक्षा है कहाँ से लिया गया है? तो यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। तो इतना जान गया, जो न्यायपालिका को संविधान का संरक्षण कौन बनाता है? तो न्यायिक समीक्षा बनाता है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए देखिए न्यायपालिका को संविधान का क्या बोला जाता है, संरक्षण, न्यायिक समीक्षा बनाता है। उसके बाद देखिए न्यायपालिका को अनुच्छेद 137, आपको बता देना 127 के, 137 के अंतर्गत न्यायिक समीक्षा का अधिकार है। और कहाँ से लिया गया है, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। ओके, याद कर लीजिएगा, जो न्यायिक समीक्षा जो होता है संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, आर्टिकल 137 में हम। देखिए उच्चतम न्यायालय जो है अपने फैसला का भी समीक्षा कर सकता है, अपने निर्णय को बदल सकता है, मतलब जो निर्णय देता है उसको समीक्षा कर सकता है, मतलब उसको देखेगा कि कोई निर्णय जो है गलत नहीं ले लिया गया है। और क्या है कि यदि उसको लगे निर्णय कुछ गलत ले लिया गया है तो उसको क्या करता है, बदल भी सकता है। ओके, तो बदल भी सकता है। देखिए उच्चतम न्यायालय जो है संसद द्वारा बनाए गए कानून की भी समीक्षा कर सकता है। जो संसद के द्वारा जो कानून बनाया जाता है वो जो होता है उच्चतम न्यायालय होता है, जो उसको क्या उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट, मतलब एससी सुप्रीम कोर्ट जो क्या करता है, कानून को भी समीक्षा कर सकता है। और संविधान जो है सम्मत नहीं होने पर अवैध घोषित, यदि संविधान में वो मतलब जो प्रोटोकॉल होता है वो फॉलो नहीं होगा तो उसको क्या करेगा, उसको अवैध घोषित भी कर देगा। कि कौन, तो सुप्रीम कोर्ट। इतना सुप्रीम कोर्ट को अधिकार है, न्यायिक समीक्षा का अधिकार सुप्रीम कोर्ट का है आर्टिकल 137 के अनुसार, और आर्टिकल 137 में दिया गया है। और कहाँ से लिया गया है, तो यूएसए अमेरिका से लिया गया। उसके बाद देखिए उच्चतम न्यायालय के शक्ति और अधिकार भारतीय संविधान में अमेरिका से लिया गया, तो बता दिए यूएसए से लिया गया है, तो ठीक है। 27 हो गया, 23 हो गया, 23 का जो ऑप्शन है डी हो गया। 24 पे आते हैं। देखिए 24 का क्वेश्चन है, जो टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसको बोलते हैं ध्रुवीय जलवायु बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ध्रुवीय जलवायु, मतलब ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है, ध्रुवीय जलवायु, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए टुंड्रा प्रकार की जलवायु का दूसरा नाम क्या है, देखिए आपको बता दिए ध्रुवीय जलवायु। देखिए जो वनस्पति हो गया, जलवायु का प्रकार, मतलब इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उसको आप सही से देख लीजिएगा। टुंड्रा प्रकार के जलवायु का दूसरा नाम है ध्रुवीय जलवायु। देखिए यह जलवायु 66 डिग्री मतलब छियासठ डिग्री से 90 डिग्री अक्षांश के मध्य स्थित है। कितना कितना, छियासठ से 90 डिग्री, छियासठ से 90 डिग्री जो अक्षांश है उसके मध्य में स्थित है। कौन, टुंड्रा प्रकार की जो जलवायु होती है। उसके बाद देखिए किसी विशाल क्षेत्र में लंबे समयावधि ओके के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं के औसत को क्या कहा जाता है, तो उसको जलवायु कहा जाता है। ओके, तो यदि आपसे परिभाषा पूछते जलवायु किसे कहा जाता है, तो देखिए जलवायु जो है जलवायु किसे कहा जाता है? किसी विशाल क्षेत्र में लंबे समयावधि और मौसमों की अवस्थाओं तथा विविधता, मतलब उसमें कितना विविधता पाया गया है, मतलब चेंजेस, उसी के जो औसत को जलवायु कहा जाता है। उसके बाद देखिए, सवाना तुल्य जलवायु प्रदेश को सूडान तुल्य जलवायु भी कहते हैं। तो याद कर लीजिएगा, सवाना, सवाना जो तुल्य जलवायु है, इससे क्वेश्चन अच्छा पूछा जाता है। सवाना तुल्य जलवायु प्रदेश को सूडान तुल्य जलवायु भी कहा जाता है। ओके, उसके बाद देखिए, मानसूनी जलवायु प्रदेशों में वर्षा जो होती है चक्रवाती, पर्वतीय एवं संवहनीय तीनों प्रकार की होती है। ओके, तो इतना हो गया ये क्वेश्चन से, मतलब 24 का ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वीवीआई क्वेश्चन है। यदि आप एग्जाम देने जाइएगा भीमराव अंबेडकर से क्वेश्चन नहीं आए, ऐसा हो ही नहीं सकता हो। आप एसएससी दीजिए, जीडी, एसएससी जीडी हो गया, सीएसएसएल हो गया, सीजीएल हो गया, एमटीएस हो गया, कोई भी हो गया, या DRDO का एग्जाम दीजिए, बिहार पुलिस का एग्जाम दीजिए, बिहार कोई भी एग्जाम दीजिए, तो उसमें एक क्वेश्चन आपको भीमराव अंबेडकर से आपको आता ही है क्वेश्चन। तो देखिए ये क्वेश्चन को अच्छा अच्छा डिस्कस करते हैं। किसने कहा था संसदीय प्रणाली सरकार का दैनिक मूल्यांकन भी उपलब्ध कराती है और आवधिक भी? तो कौन कहा था? देखिए ऑप्शन इसका हो जाएगा option A doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar कहे, कहे थे कि मतलब जो संसदीय प्रणाली सरकार है उसका जो दैनिक मूल्यांकन है उपलब्ध उपलब्ध भी कराती है और क्या आवधिक भी कराती है। तो कुछ हम जो अंबेडकर जी के बारे में जान लेते हैं। देखिए उनका जन्म कहाँ हुआ था? जो महू, जो इंदौर में महू है वहाँ पे, महू इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ था। और कब जन्म हुआ था? तो 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को हुआ था। तो 14 अप्रैल को रवि, चौदह अप्रैल को उनका जयंती मनाया जाता है, अंबेडकर जयंती। कब? 14 अप्रैल को। तो ओके, इतना था। अब इसके बारे में कुछ और आगे जानते हैं। तो 25 का ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए कुछ देख लीजिए उनके बारे में। देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संसदीय प्रणाली के पक्ष में तर्क दिया कि यह अधिक उत्तरदायी सरकारें प्रदान करेगी। जो अंतर्राष्ट्रीय जो संसदीय प्रणाली के पक्ष में भीमराव अंबेडकर बोले कि जो मतलब जो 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 ये प्रणाली है क्या करेंगे, जो उत्तरदायी सरकार, जो सही सरकार चलाएगी, जिस किस तरह से सरकार सही मतलब देश को चलाएगी तो उसको क्या करेगी, मतलब अधिक उत्तरदायी प्रदान करेगी। ओके, वो किन, किन का विश्वास था? वो भीमराव अंबेडकर का विश्वास था। उसके बाद देखिए डॉक्टर जो भीमराव अंबेडकर है ने यह तर्क दिया कि संसदीय प्रणाली क्या है, सर्वोच्च है, मतलब सबसे ऊपर है। संसदीय प्रणाली है जो सबसे ऊपर है, मतलब सर्वोच्च है। उसके बाद देखिए आपसे बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछ देता है, जो प्रारूप समिति बना था तो उसका अध्यक्ष कौन थे? कौन? देखिए, प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया कब? 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को, भीमराव अंबेडकर। ये क्वेश्चन बहुत पूछता है, जो प्रारूप समिति का जो अध्यक्ष बनाया गया था भीमराव अंबेडकर को, कब बनाया गया था? तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बनाया गया था। लेकिन डेट आप, आप याद रखिए, क्वेश्चन में पूछ देता है प्रारूप समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया था, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, याद कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए, और आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, दो क्वेश्चन बहुत पूछता है, एक सलाहकार समिति का पूछ देगा तो बी एन राव हो गया। याद कंफ्यूज मत होइएगा, कितना लड़का है कंफ्यूज हो जाता है कि जो मतलब जो सलाहकार समिति का भीमराव अंबेडकर मार के आ जाते हैं, नहीं, बी एन राव याद कीजिएगा। जो सलाहकार समिति थे वो, वो कौन थे? संविधान सभा के सलाहकार थे बी एन राव, और जो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष बने थे भी, भीमराव अंबेडकर बने थे अध्यक्ष। ओके, उसके बाद देखिए, और जो 13 दिसंबर एक घटना है, मतलब 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस का, कब? 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को याद कीजिएगा, जो संविधान सभा में प्रस्तावना को पेश किया गया था, जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रस्तावना को पेश किया गया था। देखिए प्रस्तावना क्या होता है, क्या होता है, तो ये सब के बारे में मैं जब पॉलिटी का पेपर लाऊँगा तो उसमें क्या क्या बताऊंगा, उसमें पूरा बताऊंगा। अभी क्या है, क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ तो पूरा क्वेश्चन पे टाइम दिया जाता है, तो जो वीडियो है लंबा हो जाएगा। तो जवाहरलाल नेहरू जो है 13 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा में प्रस्तावना को पेश किया था। देखिए आपको देखना है वीडियो तो मध्यकालीन भारत में देखिए, जो अभी गुलाम वंश डाले हैं, उसके बाद किस तरह तुर्कों का आक्रमण हुआ, अरबों का आक्रमण हुआ, तो ये क्वेश्चन देखिए तो आपको दिख जाएगा मतलब किस तरह यहाँ डिटेल से पढ़ाया जाता है, तो आपको विश्वास हो जाएगा। जब पॉलिटी पढ़ाया जाएगा तो और डिटेल से पढ़ाया जाएगा। तो 25 का हो गया। चलिए अब 26 के क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए भारत का अंतिम, देखिए यहाँ पे क्या है, जो अंग्रेजी गवर्नर जनरल है वो नहीं है। देखिए यहाँ पे हो जाएगा, जो लिखा हुआ है वो थोड़ा सुधार लीजिए, इसको ऐसे कर दीजिए, ऐसे, ओके, और यहाँ लिख दीजिए वाई एस राय, वाई एस राय लिखिए। देखिए अठारह सौ, सॉरी एक मिनट रुकिए, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का युद्ध हुआ, उसके बाद अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद क्या हुआ, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को जो भारत का जो शासन था, जो इंग्लैंड के क्राउन के हाथों में महारानी थी, उसके क्राउन के हाथों में आपको दे दिया गया और शासन वहाँ से चलने लगा। उसके बाद क्या हुआ कि भारत में जो अंतिम गवर्नर जनरल थे, मतलब उसको हटा के लॉर्ड कैनिंग थे, तो उसको हटा के मतलब, मतलब हटा के नहीं, मतलब गवर्नर जनरल का पद हटा के वायसराय कर दिया गया था। और लास्ट वायसराय जो थे उन्नीस सौ सैंतालीस में कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे। और यदि आपसे पूछे जो लास्ट जो वायसराय है जो भारतीय है वो कौन है? सी राजगोपालाचारी। तो ये, ये भी याद कीजिएगा आप। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, 26 के ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं।
तो देखिए भारत का अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन था। भारत का अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल आपको बता दिए कौन थे? सी राजगोपालाचारी थे। ओके, तो इसको हटा दिए। और अभी देखिए वो अभी गवर्नर कौन है? अभी गवर्नर राज्य में होते हैं, राज्यपाल को बोला जाता है। तो ओके, आप समझ गए। उसके बाद देखिए 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में क्लीमेंट एटली जो प्रधानमंत्री थे, ओके, कौन से पार्टी के, कौन से पार्टी के? लेबर पार्टी के थे, द्वारा भारतीय स्वतंत्र विधेयक प्रस्तुत किया गया, जिसे 18 जुलाई को सम्राट द्वारा क्या स्वीकृति मिली। जो वहाँ का सम्राट था उसके द्वारा, जो ब्रिटेन के सम्राट था उसके द्वारा स्वीकृति मिली कब? 18 जुलाई को। और 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो संसद में पेश किया गया, जो वहाँ के प्रधानमंत्री थे उस वक्त का एलिमेंट कौन थे? एलिमेंट क्लीमेंट एटली थे। ओके, उसके बाद देखिए सर एक और है जो क्रिप्स मिशन आया था। क्रिप्स मिशन से क्वेश्चन बहुत पूछता है। क्रिप्स मिशन जो है उन्नीस सौ बयालीस मार्च उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में आया था। तो क्या है कि आप कमेंट में लिखिए, जो क्रिप्स मिशन में तीन, तीन सदस्य आए थे, तो कौन कौन आए थे वो आप कमेंट में लिखिए, क्योंकि मैं जो दो दो, दो सीरीज, तीन सीरीज पहले बता, बताया हूँ, जो डिस्कस किया हूँ, उसमें मैं उसके, उनके बारे में बता चुका हूँ। तो आप बताइए जो ती, तीन जो सदस्य है क्रिप्स मिशन का, क्रिस्ट, क्रिप्स प्रस्ताव का, तो वो क्या करना है आपको कमेंट में लिखना है। ओके, उसके बाद देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम जो गवर्नर जनरल भी लॉर्ड माउंटबेटन थे। जो स्वतंत्र भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था, तो उस समय जो वायसराय थे वो पहले वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस में। उसके बाद सी राजगोपालाचारी हुआ। उसके बाद क्या हुआ कि जो गवर्नर वायसराय का पद है उसको समाप्त कर दिया गया। उसके बाद देखिए आपको हम क्वेश्चन बता दिए थे, जो प्रथम वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग थे। ओके, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को बने थे वायसराय। क्या है कि जब मैं हिस्ट्री अभी पढ़ा रहा हूँ, आधुनिक भारत में आएंगे तो आपको बताएंगे किस तरह गवर्नर आया, बंगाल का गवर्नर हुआ, फिर भारत का गवर्नर हुआ, उसके बाद फिर भारत का गवर्नर जनरल हुआ, फिर उसके बाद भारत का वायसराय हुआ। तो उसके बारे में आपको प्रथम लास्ट ये सब क्वेश्चन जो है आते रहता है। तो उस उनके बारे में आपको बताएंगे, गवर्नर जनरल के बारे में बताएंगे, वायसराय के बारे में बताएंगे, और उनका जो कार्यकाल है कब से कब तक हुआ, उसके बाद किस तरह जो कार्यावली है, कौन किसके बाद आया वो हुआ, उसके बाद उनके द्वारा जो महत्वपूर्ण कार्य क्या क्या किया गया, तो वो सब मैं जो जो मध्यकालीन भारत के इतिहास में जब पढ़ाऊंगा आपको, आधुनिक भारत में पढ़ाऊंगा तब डिस्कस करूंगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे आते हैं। तो ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन है, मानव शरीर में भारी मात्रा में आसवन जल डालने से लाल रक्त कोशिकाएं, लाल रक्त कोशिकाएं क्या होती है? तो देखिए सूजती और फूट जाती है। क्या हो जाती है? देखिए सूज जाती है मतलब थोड़ा सा फूल जाती है और क्या हो जाती है? फूट जाती है। देखिए तो ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। चलिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए मानव शरीर में यदि भारी मात्रा में आसवन जल यदि डाला जाएगा तो आरबीसी पर क्या होगा, वो सूजती है और क्या हो जाती है, फूट जाती है। परासरण के द्वारा जल ल, ल, लाल, लाल रक्त कणिका में क्या, लाल रक्त कणिका में प्रवेश कर जाती है। किसके कारण, परासरण के कारण। जल जो है, देखिए एग्जाम में पूछ देगा आपको, जो जल है जो आरबीसी में मतलब प्रवेश करती है कौन सी विधि के द्वारा, तो याद कर लीजिएगा परासरण विधि के द्वारा। रक्त क्या होती है, देखिए रक्त आपके को बहुत क्वेश्चन पूछ देता है, रक्त क्या है, तो संयोजी ऊतक है, तो आप याद कर लीजिए। और क्वेश्चन मतलब देखिए ये मत रहे कहिएगा कि नहीं हमको आता है, आता है ठीक है, आ, आता है आपको, लेकिन क्या है कि लोग जब एग्जाम में जाएंगे तो कंफ्यूज हो जाता है लोग, और एग्जाम में कंफ्यूज हो जाइएगा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो रक्त क्या है, एक संयोजी ऊतक है। उसके बाद देखिए लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ होता है, तो अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ, ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा है। जो आरबीसी का निर्माण होता है कहाँ होता है, अस्थि मज्जा में होता है। और रक्त क्या है, एक संयोजी ऊतक है। तो याद कर लीजिए रक्त एक संयोजी ऊतक है और आरबीसी का निर्माण होता है जो कि अस्थि मज्जा में होता है। उसके बाद देखिए आरबीसी में हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाया जाता है, तो याद कर लीजिएगा ये भी बहुत वीवीआई है जो पॉइंट है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। उसके बाद देखिए सबसे बड़ी आरबीसी कहाँ पाया जाता है, जो हाथी होता है, हाथी में सबसे बड़ी आरबीसी पाया जाता है। और सबसे छोटी आरबीसी जो होता है जो कस्तूरी हिरन होती है उसमें पाया जाता है। तो ये भी आप याद रखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद देखिए एंटोनी ल्यूवेनहॉक के अनुसार मानव शरीर के सबसे छोटी कोशिका क्या है, आरबीसी को माना जाता है। तो मानव की सबसे छोटी कोशिका कौन है, आरबीसी के, और आरबीसी को कहा गया था और कौन कहा था, ल्यूवेनहॉक को कहा था। तो ये भी, भी याद कीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में लिखिए जो आरबीसी का जीवन काल होता है कितने दिन का होता है, तो आपको क्या करना है, कमेंट में लिखना है, तब ना देखे जानेंगे कि हाँ आप लोग वीडियो देखते हैं और सही से पूरा पॉइंट पढ़ते हैं। तो 27 का आपको बता दिए। अब 28 का क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए 28 का क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में इस्तेमाल किया जाने वाला ईंधन है। तो देखिए नाभिकीय रिएक्टर में जो इस्तेमाल किए जाने वाला ईंधन है कौन है, यूरेनियम, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो 28 का ऑप्शन सी हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत भी आई है, याद कर लीजिएगा। चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए इसके बारे में आप जान लीजिए। देखिए नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम, यूरेनियम कौन कौन, देखिए यूरेनियम 235 मतलब 235 और यूरेनियम 200 जो प्लूटोनियम, क्या प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस का प्रयोग किया जाता है। तो नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में क्या यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम दो सौ उनचालीस का प्रयोग किया जाता है। तो याद कर लीजिएगा यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम दो 40। ओके, उसके बाद देखिए रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। भारी जल मतलब क्या, डी टू ओ, क्या देखिए लीजिए डी टू ओ, ठीक है, इसका फॉर्मूला भी पूछ देता है डी टू ओ, तो याद कर लीजिए। रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है, याद कीजिएगा। रिएक्टर में मंदक के रूप में क्या क्या उपयोग किया जाता है, तो भारी जल या ग्रेफाइट, ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है। ओके, उसके बाद देखिए मंडक जो है रिएक्टर में न्यूट्रॉन की गति को धीमा कर देता है। मंदक का काम क्या होता है, जो न्यूट्रॉन की गति उसमें होती है तीव्र होती है, लेकिन उसको क्या होता है रिएक्टर मिलाने से जब भारी जल या ग्रेफाइट मिलाएंगे तो क्या है उसकी जो न्यूट्रॉन की गति है उसको धीमा कर देती है। ओके, उसके बाद देखिए सूर्य के जो नाभिक में हाइड्रोजन के संलयन क्रिया ऊर्जा का स्रोत है। जो हाइड्रोजन के जो संलयन क्रिया है उस जो है समुद्र जो सूर्य के नाभिक में ज़्यादा पाया जाता है, तो वो है क्या है, ऊर्जा का स्रोत है। ओके, तो उसके बाद एक फार्मूला याद कर लीजिए, one H two plus one H two, two H E four. Okay, उसके बाद क्या है कि इसका ऑप्शन आपको बता दिए, ऑप्शन इसका सी था। उसके बाद ट्वेंटी नाइन का क्वेश्चन पे आते हैं। तो ट्वेंटी नाइन के क्वेश्चन में जानिए आप क्या है क्वेश्चन, जो मतलब बनने से संग्रहित रक्त जो है भूरा हो जाता है। मतलब देखिए जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन, मतलब ऑप्शन नंबर इसका जो है ऑप्शन नंबर पहले तीस का है, ऑप्शन नंबर डी है, जिसमें देख लीजिए ऑप्शन है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन है, जब ऑक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है तो जो उसमें संग्रहित रक्त होता है क्या हो जाता है, भूरा हो जाता है। कैसा हो जाता है, भूरा हो जाता है। तो याद कर लीजिएगा ऑक्सी हीमोग्लोबिन में जो संग्रहित जो रक्त है, रक्त जो संग्रहित होता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन में, वो कैसा होता है, भूरा हो जाता है। तो चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए मिथ जो मिथेग्लोबिन है के बनने से संग्रहित रक्त भूरा हो जाता है। एक हीम समूह के बारे में फोर ओ टू अणुओं को ले जा सकता है। कितना अणुओं को, फोर ओ टू अणुओं को ले जा सकता है। तो कितना, फोर ओ टू अणुओं को। उसके बाद देखिए जब रक्त को लंबे समय तक संग्रहित किया जाता है, मतलब जब रक्त को आप संग्रहित मतलब क्या होता है, इकट्ठा करके रखना, जब संग्रहित करके रखते हैं तो क्या होता है कि जो हीमोग्लोबिन होता है, जो हेम समूह को फेरिक स्थिति, फेरिक मतलब क्या है, एफ ई थ्री प्लस, क्या फेरिक, फेरिक याद कर लीजिएगा, एफ ई थ्री प्लस में ऑक्सीकरण हो जाता है और हीमोग्लोबिन जो है मिथेग्लोबिन में क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। एफ ई टू जो है एफ ई थ्री में परिवर्तित हो जाता है, ऑक्सीकरण के कारण परिवर्तित हो जाता है, और हीमोग्लोबिन जो मिथेग्लोबिन में परिवर्तित हो जाता है और रंग उसका कैसा हो जाता है, भूरा हो जाता है। तो इतना समझ गए। उसके बाद देखिए जो ऑप्शन में एक था हेमोथ्रिन जो है एक गैर हीम प्रोटीन है जो ऑक्सीकरण ले जा सकता है। ओके, और क्या होता है, उसका रंग जो होता है कैसा होता है, उसका रंग जो होता है हेमोथ्रिन का रंग होता है बैंगनी होता है। और मिथ जो इसका जो मिथिल जो मिथेग्लोबिन है वो उसका रंग भूरा होता है और हेमोथ्रिन का रंग बैंगनी होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का बी हो जाएगा, आप देख लिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का प्रकाश जो है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? तो देखिए सबसे विबग्योर आप याद किए होंगे क्या, विबग्योर। ओके, तो लाल रक्त आप विबग्योर जानते होंगे। देखिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तीस के डी हो जाएगा। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किस प्रकार का जो प्रकाश होता है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? तो लाल। तो इसका बारे में कुछ देख लेते हैं तीस का। देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में लाल रक्त के प्रकाश जो है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है। ओके, बता दिए। देखिए पौधे में जल हो गया, प्रकाश हो गया, पर्णहरित पर्णहरित हो गया और सी ओ टू हो गया की उपस्थिति में ग्लूकोज एवं ऑक्सीजन के निर्माण को क्या कहा जाता है? प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है आप तो समझ गए, जो पौधों में जल होता है, प्रकाश होता है, सी ओ टू होता है, पर्णहरित होता है, जो ये सब की उपस्थिति में ग्लूकोज और ऑक्सीकरण का निर्माण होता है। क्या? ग्लूकोज का निर्माण होता है, ऑक्सीजन का निर्माण होता है, तो इसी को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। ओके, उसके बाद देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को ऑक्सीडेशन तथा रिडक्शन की अभिक्रिया कहते हैं। तो ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन की क्रिया है। ओके, मतलब क्या है, अभिक्रिया है। ऑक्सीडेशन भी होता है प्रकाश संश्लेषण में और रिडक्शन भी होता है। उसके बाद देखिए जो क्लोरोफिल के केंद्र में मैग्नीशियम का एक परमाणु होता है। देखिए क्लोरोफिल के केंद्रक में क्या पाया जाता है, ये क्वेश्चन बहुत पूछ देता है क्वेश्चन, याद कीजिएगा आप। देखिए ये क्वेश्चन थर्टी का जो क्वेश्चन है वीवीआई क्वेश्चन, याद रखिएगा। जो अभी पॉइंट बता रहे हैं, क्लोरोफिल में जो केंद्रक में क्या पाया जाता है, तो मैग्नीशियम मतलब एमजी पाया जाता है। क्या? मैग्नीशियम मतलब एमजी पाया जाता है। तो चलिए थर्टी का डी हो गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे आते हैं। तो थर्टी वन देखिए, टीकाकरण रोगों की रोकथाम में मदद करता है क्योंकि यह क्या, जो शरीर में प्रतिरोधक शक्ति होता है उसको जो पैदा करती है। प्रतिरोधक शक्ति जो कि जो बीमारी से लड़ने में, बीमारी के लड़, बीमारी से लड़ने में क्या करती है, शरीर को मजबूती प्रदान कर देती है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। क्या है, सॉरी, देखिए ऑप्शन नंबर बी। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। टीकाकरण रोगों की रो-, रोकथाम में मदद करता है क्योंकि यह शरीर में प्रतिरोधक शक्ति पैदा करता है। तो चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं थर्टी वन के बारे में, देख लीजिए।
टीकाकरण रोगों की रोकथाम में मदद करता है, क्योंकि यह जो है शरीर में प्रतिरोधक क्षमता को पैदा करता है, बता दिया आपको। उसके बाद देखिए चेचक टीका का आविष्कार सबसे पहले कौन किया था? याद कीजिए, जो चेचक के टीका का आविष्कार सबसे जो आविष्कार किया था कौन किया था? तो एडवर्ड जेनर। ये क्वेश्चन बहुत भी क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। जो चेचक के टीका का जो आविष्कार किया था एडवर्ड जेनर किया था, और पोलियो वैक्सीन की खोज किया था जो कौन? Salk, E Salk, John E Salk. तो इसका ये है ई जॉन ई सॉल्क, जो कि पोलियो का, तो ये याद हो गया। उसके बाद देखिए बीसीजी का कौन किया था? यूरिन कॉलमेट के ने किया था। बीसीजी के खोज किसने किया था? तो यूरिन कॉलमेट किया था। उसके बाद देखिए एक और देखिए एंटीबायोटिक, प्रथम एंटीबायोटिक की खोज किसने किया था? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। ओके, और याद रखिए जो फ्लेमिंग है पेनिसिलिन की भी खोज की थी। किसका? पेनिसिलिन का। क्या? पेनिसिलिन। ओके, पेनिसिलिन का खोज किसने किया था? तो कौन? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग किया था। और प्रथम बायोटिक की भी खोज किसने किया? जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग किया था। तो इतना याद रख लीजिएगा आप। उसके बाद देखिए डब्ल्यू बी सी के बारे में बताते हैं। शरीर का आर्मी, आपसे पूछा शरीर का आर्मी किसे कहा जाता है? तो डब्ल्यू बी सी का निर्माण, जो डब्ल्यू बी सी को कहा जाता है। और इसका निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। डब्ल्यू बी सी का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में, और इसे शरीर का आर्मी कहा जाता है। और क्या है कि आप लिख दीजिए डब्ल्यू बी सी का जीवन काल कितने दिन का होता है, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। ओके, तो थर्टी वन के क्वेश्चन हो गया। अब थर्टी टू पे आते हैं। तो इतना आप समझ गए हैं क्या है कि क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद देखिए, यदि आप गोलकुंडा किला को देखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको जाना होगा? देखिए ये क्वेश्चन आप इतिहास पढ़ते होंगे, गोलकुंडा का, गोलकुंडा बीजापुर का इतिहास आप तो पढ़ते ही हैं। जब मैं आधुनिक भारत पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको बताऊंगा। तो क्या है कि थर्टी टू का, थर्टी टू है जो इसका आंसर क्या होगा? कर्नाटक। गोलकुंडा कहाँ है? तो कर्नाटक में है। तो थर्टी टू का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चलिए कुछ देख लेते हैं इसके बारे में। नहीं नहीं, गोलकुंडा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है, सॉरी बीजापुर कर्नाटक में है। जो थर्टी टू का है सी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। यदि आप गोलकुंडा किला देखना चाहते हैं तो निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको जाना होगा? तो आंध्र प्रदेश में। चलिए ठीक है, थर्टी देखिए कुछ देख लेते हैं गोलकुंडा के बारे में, कुछ देख लीजिए आप। देखिए गोलकुंडा आपको आंध्र प्रदेश राज्य में जाना जाएगा होगा। गोलकुंडा का किला जो है चौदहवीं शताब्दी में जो काकतीय वंश के जो राजा था वारंगल के द्वारा निर्माण किया गया था। किसके द्वारा? वारंगल के द्वारा। उसके बाद देखिए, और जो गोलकुंडा में है गोल गुंबद का निर्माण की, कौन किया था? कुली कुतुब शाह ने किया था। देखिए कुली कुतुब शाह का भी इतिहास बहुत अच्छा इतिहास है। क्या है कि जब मैं जब आधुनिक भारत पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको पूरा इतिहास बताऊंगा। तो कुली कुतुब शाह ने गोलकुंडा में जो गोल गुंबद है उसका निर्माण करवाया था। उसके बाद देखिए जो कुतुब शाही वंश का स्थापना किया था जो गोलकुंडा में कुली कुतुब शाह ने किया था। ओके, उसके बाद देखिए कब किया था? जब बहमनी राज्य का जो बहमनी साम्राज्य था, देखिए जो साउथ में संगम वंश में मतलब आपको विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य के बारे में पढ़ाया। तो जब पढ़ाएंगे आपको मध्यकालीन भारत में तो आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। तो जब बहमनी साम्राज्य का जब विघटन हो गया तो उसके बाद जो कुतुबशाही वंश का जो स्थापना किया था, कौन किया था? कुली कुतुब शाह ने किया था। ओके, उसके बाद देखिए जो औरंगजेब था, औरंगजेब कौन था? मुगल जो बादशाह था, और उसका मृत्यु कब हुआ था? सत्रह सौ सात में हुआ था, याद रखिएगा। उसको जिंदा पीर भी कहा जाता है। औरंगजेब जो है गोलकुंडा को सोलह सौ सतासी ईस्वी में जीता था। कब? सोलह सौ सतासी ईस्वी में जीता था। उसके उसके बाद देखिए गोलकुंडा और बीजापुर को औरंगजेब ने धर्म के आधार पर जीत लिया, मतलब शिया मत होने के कारण। ओके, जो शिया और सुन्नी मुसलमान होता है ना, तो शिया मत ज़्यादा था और गोलकुंडा और बीजापुर को औरंगजेब जो है वो जीत लिया था। ओके, उसके बाद देखिए थर्टी थ्री का क्वेश्चन देखिए, थर्टी थ्री का आपको बताते हैं, किस पेशवा को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है? तो नाना साहब के नाम से किसे जाना जाता है? तो ऑप्शन इस हो जाएगा, जो ऑप्शन बी हो जाएगा बालाजी बाजीराव को। किसको? बालाजी बाजीराव को नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है। तो थर्टी थ्री के बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए बालाजी बाजीराव को पेशवा को, जो बालाजी बाजीराव पेशवा थे उसको नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है। बालाजी बाजीराव पेशवा के क्रम में तीसरा पेशवा थे। कौन? तीन नंबर के पेशवा थे। उसके बाद देखिए बालाजी जो पेशवा है कार्यकाल कब था? सत्रह सौ चालीस से इकसठ ईस्वी में था। देखिए दोस्तों आपको बता दें जो सत्रह सौ इकसठ का आप तो जानते हैं पानीपत का तृतीय युद्ध, तो पानीपत का तृतीय युद्ध जो हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुआ था। और पेशवा कौन थे? बालाजी बाजीराव, जिन्हें नाना साहब भी बोला जाता है। तो उसमें जो है मराठा सरकार, मरा, जो मराठा जो साम्राज्य था उसका पूरी तरह विघटन हो गया था। क्या जो जो अहमद शाह अब्दाली था वो युद्ध जीत गया तीसरा पानीपत में, तो वो क्या है कि मराठा का मतलब पूरा विनाश हो गया। मतलब लग रहा था कि जो मराठा साम्राज्य जो है मतलब ए, मतलब बहुत ज़्यादा शक्ति उभरने वाला था, लेकिन क्या हुआ कि मतलब उस युद्ध जो है वो मतलब मराठा साम्राज्य के लिए पतन का काम किया। तो ओके, इतना समझ गए आप। उसके बाद देखिए बालाजी जो द्वितीय थे अंतिम पेशवा थे। ओके, उसके बाद देखिए आपको बता दिए पानीपत का तृतीय युद्ध तो आपको बता ही दिए, आपको बता दिए ना, चलिए ठीक है। उसके बाद बत, आपको बताते हैं पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का नाम मात्र के सेनापति पेशवा के पुत्र विश्वास राव था। ओके, उसके बाद देखिए आ, उसका नेतृत्व कौन कर रहा था? तो जो सदाशिव राव भाऊ थे वो कर रहा था, सदाशिव। तो क्या है कि जब हम आधुनिक भारत पढ़ाएंगे तो उसमें भी आपको बताएंगे। जैसे में देखिए आप जिस तरह मैं इतिहास पढ़ा रहा हूँ, आप वीडियो देखिए तो आपको समझ आ जाएगा कि मतलब इतिहास रटने का चीज़ नहीं है। इतिहास क्या है, स्टेप बाय स्टेप पढ़िए। कब का उन्नीस सौ चौदह में क्या हुआ, फिर पंद्रह में क्या हुआ, सोलह में कब हुआ, क्या हुआ, मतलब ऐसे पढ़ा जाता है इतिहास। ये नहीं कि उन्नीस सौ इक्कीस पढ़ लिए फिर उन्नीस सौ नौ पढ़ेंगे, ऐसे इतिहास नहीं पढ़ा जाता। तो समझ गए। उसके बाद देखिए थर्टी फोर का क्वेश्चन देखते हैं, जर्मनी की मुद्रा कौन सी है? तो थर्टी फोर का आंसर हो जाएगा सी, यूरो। यूरो। देखिए जर्मनी का राजधानी कहाँ है? पेरिस है। जर्मनी का राजधानी कहाँ है? तो पेरिस है। और 2024 का ओलंपिक होगा कहाँ होगा? पेरिस में होगा। तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन होगा, याद रखिएगा। 2024 का जो ओलंपिक होगा पेरिस में होगा, और 2020 वाला जो ओलंपिक हुआ था कहाँ हुआ था? जापान की राजधानी मतलब जो टोक्यो में हुआ था। इतना समझ गए आप। उसके बाद ऑप्शन इसका सी हो जाएगा, यूरो। तो इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए जर्मनी की मुद्रा आपको बता दिए क्या है? यूरो है। और जापान की मुद्रा क्या है? एन है। ओके, टोक्यो में जो 2020 का ओलंपिक हुआ था। उसके बाद देखिए यूरो, यूरो कहाँ कहाँ की है? जो देखिए यूरोपीय संघ के जो 20 देश है यूरोपीय संघ में आता है, उसकी मुद्रा है क्या? यूरो है। ओके, और देखिए अर्जेंटीना पेसो अर्जेंटीना की मुद्रा है। अर्जेंटीना की मुद्रा क्या है? अर्जेंटीना पेसो। तो थर्टी फोर का सी हो जाएगा। अब देख लीजिए थर्टी फाइव का क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो थर्टी फाइव का आप तो जानते ही होंगे, जो अफ्रीका है द्वितीय, क्या बोला है? दूसरा सबसे बड़ा। पहला कौन है? एशिया। और दूसरा कौन सा है? तो अफ्रीका है। चलिए इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। तो आपको बता दिए दूसरा सबसे बड़ा जो महाद्वीप है कौन है? एशिया है, अफ्रीका है, और पहला एशिया है। चलिए ठीक है, उसके बाद देख लीजिए, देख लेते हैं जब सबसे बड़ा कौन सा है। देखिए एशिया है, एशिया, एशिया के बाद आ जाएगा अफ्रीका, उसके बाद उत्तरी अमेरिका आएगा, दक्षिणी अमेरिका आएगा, अंटार्कटिका आएगा, यूरोप आएगा, और सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया आएगा। तो क्रम याद कर लीजिए आप, क्वेश्चन कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है क्रम, क्रम वाइज। तो क्या है? एशिया, उसके बाद अफ्रीका, एशिया सबसे बड़ा, उसके बाद अफ्रीका बड़ा, उसके बाद उत्तरी अमेरिका, उसके बाद दक्षिणी अफ्रीका, उसके बाद अंटार्कटिका, उसके बाद यूरोप, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया। तो ठीक है, ऑप्शन इसका पैंतीस का सी था। अब थर्टी सिक्स के क्वेश्चन पे आते हैं, आपको ये बता दिए। उसके बाद देखिए थर्टी सिक्स का क्वेश्चन आते हैं। देखिए बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। गांधी जी ने अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की जो अधिवेशन हुआ था उसका अध्यक्षता कब किया? तो कब किया था? देखिए तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। तो इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। जो अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता कब किए थे? तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। देखिए गांधी जी के बारे में जान लीजिए, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, जो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को गांधी जी का जन्म हुआ था। तो सर आप क्यों बताते हैं? देखिए अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस दो अक्टूबर को मनाया जाता है। जो अमकी, जो अभी S S C C G L का पेपर चल रहा है, दो या तीन शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछ दिया। जो दो अक्टूबर जो है, दो अक्टूबर को गांधी जी जो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस है मनाया जाता है। और देखिए एग्जाम में आपको ये भी पूछ देगा जो दो अक्टूबर को एक कौन सा जो नेता है उनका भी जन्म दिवस है, तो लाल बहादुर शास्त्री। ओके, तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए गांधी जी के बारे में कुछ देख लेते हैं। तो उन्नीस सौ जो अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का अधिवेशन जो हुआ था तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को अध्यक्षता किए थे। ओके, इतना आप जान गए गांधी जी के बारे में। उसके बाद देखिए, खिलाफत आंदोलन कब से कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में हुआ था। तो इसमें गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन में मतलब सहयोग दिया था, अपना समर्थन दिए थे उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। और क्यों हुआ था खलीफा, जो खिलाफत आंदोलन क्यों हुआ था ये बताइए। देखिए, खिलाफत जो खलीफा जो थे, खलीफा कौन थे? मोहम्मद साहब, मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी थे। तो मोहम्मद साहब का उत्तराधिकारी थे। ओके, खलीफा। देखिए, जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ उन्नीस सौ चौदह में, कब तक हुआ था? उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह हुआ था। तो उसके बाद क्या होता है, जब उन्नीस सौ उन्नीस में पेरिस में शांति सम्मेलन का आयोजन होता है, पेरिस में शांति सम्मेलन का आयोजन होता है। ओके, उसके बाद देखिए, पेरिस में शांति सम्मेलन में जो सेव्र की संधि होता है उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, सेव्र की संधि तुर्की के सुल्तान के साथ किया गया, जिसमें सुल्तान के जो पद होता है, जो खलीफा पद है, उसको बोला कि मैं इसको समाप्त कर दूंगा। तो इसलिए यहाँ भारत में मुस्लिमों द्वारा, भारत के मुस्लिमों द्वारा खिलाफत आंदोलन चलाया गया और तुर्की के खलीफा के लिए, और इसमें महात्मा गांधी भी जो है मतलब समर्थन दिए थे। चलिए, ये करेंट अफेयर का आप क्वेश्चन बताइए, जो तुर्की का नया नाम क्या किया गया है, देख लीजिए, आपको करेंट अफेयर भी बता दिए। तुर्की का नया नाम तुर्की कहा गया है। क्या? तुर्की ए, तुर्की ए, याद कीजिएगा, तुर्की ए, ठीक है, तुर्की है। उसके बाद देखिए, तुर्की के जो सुल्तान है, खलीफा भी, खलीफा भी मुस्लिम जगत के थे, इस कारण भारत सहित विश्व के मुस्लिमों ने क्या किया, विरोध किया। ओके, आप समझ गए। उसके बाद खिलाफत आंदोलन के मुख्य नेता जो दो भाई थे, अली बंधु थे, उस वो थे। उसके बाद आप देखिए, लेकिन उसके बाद क्या हुआ है, जो आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, जो मुस्तफ़ा कमाल पाशा, जो कि खलीफा पद को समाप्त कर दिया, कब? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। जो मुस्तफ़ा कमाल पाशा थे वो खलीफा पद को तुर्की में समाप्त कर दिया, कब? उन्नीस सौ चौबीस में। तो एक क्वेश्चन पूछ देगा, खलीफा जो पद है कब समाप्त किया गया? तो उन्नीस सौ चौबीस में, और किसके द्वारा? तो मुस्तफ़ा कमाल के पाशा के द्वारा। चलिए कुछ गांधी जी के बारे में और कुछ जान लीजिए। देखिए, गांधी जी जो है, जो कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था उसमें एक बार अध्यक्षता किए थे। कहाँ? बेलगांव कर्नाटक में किए थे। और कब किए थे? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में किए थे। और देखिए, स्वतंत्रता के बाद बोले थे, गांधी जी ही बोले थे क्या, कांग्रेस को समाप्त हो जाना चाहिए, मतलब ख़त्म करने का, मतलब उनका वो कहा नाम था, जो कांग्रेस का स्थापना किया गया था वो देश को आज़ाद करने के लिए कहा गया था। ओके, तो कांग्रेस को समाप्त करना, करने की, करने की बात कहा था, कौन कहे थे? महात्मा गांधी। तो ओके, इतना जब हम आधुनिक भारत पढ़ाएंगे फिर बताएंगे, इतना आप समझ गए। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर अगला आते हैं थर्टी सेवन पे आते हैं। थर्टी सेवन देखिए, कौन सा अधिकार जो है सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है? तो थर्टी सेवन का ऑप्शन हो जाएगा डी, मतलब राजनीतिक पुनरीक्षण, न्यायिक पुनरीक्षण और कानूनी परीक्षण, तीनों जो है सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं थर्टी सेवन के बारे में। देखिए देखिए थर्टी सेवन के बारे में कुछ देख लीजिए। सर्वोच्च न्यायालय को विकल्पों में सभी अधिकार प्राप्त है, राजनीतिक पुनरीक्षण, न्यायिक पुनरीक्षण और कानूनी पुनरीक्षण। ओके ओके उसके बाद देखिए, सर्वोच्च न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट जो है को यह अधिकार प्राप्त है कि संसद द्वारा बनाए गए कानून और अपने दिए गए निर्णय को क्या पुनरीक्षण कर सकता है। आपको पिछला क्वेश्चन बता देते हैं, आर्टिकल 137, आर्टिकल 137 यदि उसको लगे कि ये सही नहीं है तो उसको क्या है अवैध घोषित भी कर सकता है। ओके, आपको बता दिए थे। यदि कोई कानून संविधान का अनुरूप नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट उस कानून को अवैध घोषित कर सकता है। ओके, तो क्या है कि ये क्वेश्चन हमने पिछला क्वेश्चन में जो है मतलब आपको डिटेल बता चुका हूँ। तो थर्टी सेवन का ऑप्शन जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं थर्टी एट पे। देखिए करंट अफेयर का क्वेश्चन है। करंट अफेयर जो है अभी का कोई भी एग्जाम हो उसमें बहुत मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, कम से कम बीस परसेंट क्वेश्चन करंट अफेयर से आ जाता है पूरा क्वेश्चन में। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में है, थर्टी एट का क्वेश्चन है क्या है, भारत नहीं नहीं ताइवान की प्रमुख इलेक्ट्रॉनिक कंपनी जो पेगाट्रॉन है, क्या है देख लीजिए, पेगाट्रॉन ने भारत के किस शहर में आईफोन का निर्माण कार्य शुरू किया है? तो कहाँ पे किया है, चेन्नई में किया जा गया है। पेगाट्रॉन कहाँ की कंपनी है? तो ताइवान की है, एप्पल कंपनी जो आईफोन का निर्माण करती है। तो इतना याद कर लीजिएगा आप, पेगाट्रॉन चेन्नई में खोला गया है। तो चलिए ऑप्शन सी हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत ने किस देश से क्या एम एच सिक्सटी, क्या M H sixty Romeo helicopter प्राप्त किया है? तो कहाँ से किया है? जो अमेरिका से, संयुक्त राज्य अमेरिका से किया गया है। तो आप बताइए कमेंट में, जो जो बाइडेन है जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, अमेरिका के कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं, और उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस है। तो वो कितने नंबर की है? तो आपको इसको क्या करना है, कमेंट में लिखना है, क्योंकि एग्जाम में अब अब ये नहीं पूछेगा आपसे क्वेश्चन जो अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है, आपसे क्वेश्चन पूछेगा जो अमेरिका के जो राष्ट्रपति है कितने नंबर के हैं, जो जो बाइडन है कितने नंबर के राष्ट्रपति बने हैं। और कमेंट बॉक्स में ये भी लिखिए जो भारत के राष्ट्रपति जो बने हैं कौन बने हैं, द्रौपदी मुर्मू, वो भारत के कितने नंबर के राष्ट्रपति हैं। और भारत में जो उपराष्ट्रपति बने हैं कौन बने हैं, जो जगदीप धनखड़ बने हैं, कितने नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं। ओके, ये आप कमेंट में लिखिए, ये क्वेश्चन आपसे आएगा, ये क्वेश्चन आपको कहाँ लिखना है, कमेंट में लिखना है। तो उसके बाद देखिए थोड़ा सा और बता दे द्रौपदी मुर्मू जी के बारे में।
देखिए द्रौपदी मुर्मू जी थे तो वो झारखंड के राज्यपाल भी रह चुके थे। उसके बाद वो उड़ीसा के संथाल जनजाति से संबंधित है। कहाँ से? संथाल जनजाति उड़ीसा के। चलिए इतना बहुत बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपको बता दिए, इतना याद रखिएगा। ये क्या है, पेपर में नोट कर लीजिए। ये सब क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये नहीं पूछेगा जैसे भारत के राष्ट्रपति कौन बने, ऐसे नहीं, आपका नंबर पूछेगा, क्या कितने नंबर के बने हैं वो पूछेगा आपसे। चलिए क्वेश्चन नंबर लास्ट है आज का, नेचर टू जो 2030 है कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो जो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर 40 का बी हो जाएगा, आई यू सी एन। तो देखिए सर आप बताइए आई यू सी एन का फुल फॉर्म। देखिए international union for conservation of nature होता है, international union for conservation of nature होता है। और इसका जो हेड क्वार्टर है, हेड क्वार्टर कहाँ है? ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। देखिए एक दो क्वेश्चन है, आप जब DRDO का पेपर देने जाइएगा तो या एसएससी का हो या कोई भी स्टेट हो तो उसमें आपसे क्वेश्चन पूछ देता है, जो हेड क्वार्टर से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो I U I U C N का हेड क्वार्टर कहाँ है? तो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। उसके बाद देखिए, उसके बाद है एक U N E P, United Nation Environment Programme, United Nation Environment Programme. तो इसका हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी केन्या में है। नैरोबी देखिए, नैरोबी, नैरोबी केन्या में है। तो इतना समझ गए। उसके बाद देखिए डब्ल्यू ई एफ, मतलब डब्ल्यू ई एफ का फुल फॉर्म क्या है? तो वर्ल्ड वाइड फंड, नहीं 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 नहीं, world economic forum, W E F बताए ना, हम सी बता रहे हैं। डब्ल्यू ई एफ मतलब क्या? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। और इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पे है? कोलोनी में है। तो इतना हो गया। उसके बाद एक और ऑप्शन देख लेते हैं, वर्ल्ड वाइड फंड नेचर। तो इसका जो हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। आई यू सी एन देख लीजिए, आई यू सी एन और ए, इसका जो दोनों का जो जो हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। तो इसका ऑप्शन क्या था? नेचर दो, दो हज़ार तीस कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो आई यू सी एन, मतलब ऑप्शन बी है। तो इतना जानकारी हो गया। तो देखिए फ्रेंड्स, इतना क्वेश्चन जो है, जो क्वेश्चन पूरा डिटेल के साथ यहाँ पढ़ाया जाता है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। क्या है कि जब आप दोस्तों को शेयर नहीं करते हैं तो क्या है कि दोस्तों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, तो क्या है कि इससे मोटिवेशन लोग को बना रहता है। तो इस तरह वीडियो आपको आते रहेगा। चलिए, थैंक यू।